अज़ आज हम पड़ेगे एक इंपोर्टेंट टॉपिक यह दैट इस वाट इस साइबर सिक्रेटी क्या होता है इस साइबर स्कुरिटी इस प्रेक्टिक सिस्थम्र नेट्वर्क जाता है कुछ इस सिस्थम्र को प्रोग्रामस वांदिजिटल अच इच अब हैं साइबर ऑ हैं साइबर साइबर एक और यूज़ली इमडर ओ अससे शींग चेंजिंग और डिश्रॉइं संटीव इन्फॉर्मेशन एक्स्टॉर्टिंग मनी फ्रॉम यूजर वाया रंजम वियर और इंटरॉप्टिंग नॉर्मल बिजनिस प्रॉसेसेज क्या होते हैं इसमें कुछ लिया जाता है लाइक सेंजिट्व इन्फॉर्मेशन को लिया जाता है मतलब एसेसिंग यहां उसको चेंज कर सकते हैं यहां उसको डिश्ट्रॉइ कर सकते है एक स्टॉर्टिंग मुनी फ्रॉम यूजर यहां मतलब पैसा लूट सकते है वाया रंजम वियर यह एक सौफ्ट वियर होता है और इंटरॉप्टिंग नॉर्मल बिजनिस प्रॉसेसेज मतलब आपकी जो नॉर्मल बिजनिस प्रॉसेसेज हैं उनमें इंटरॉप्ट कर सकत है आपका जो भी केंप्यूटर होता होगा उसको ब्लॉक कर सकते हैं यह है साइबर अब है टाइप आफ साइबर शिक्रेटी थ्रैटर पहला है फिशिंग फिशिंग क्या होता है फ्रैक्टिस ऑफ सेंडिंग फ्रैडूलेंड इमेल इमेल इस फ्राम रिपेटेबल सोस मतलब इसमें कुछ फ्रैडूलेंड मतलब फ्राइड इमेल इस आपको बेजी जाती है इन आडर तो सेटील संजिट्व इनफॉर संजिट्व डेटा लाइक क्रेडिट कार नंबर और लॉग इन फॉर्मेशन इन आडर तो सिटील मतलब आपसे यह ले सकते हैं तेंजीट्व लाइक क्रेडिट कार नंबर लॉग इन फॉर्मेशन दूसरा है सोशल इंजीनेरिंग टैक्टिक दाड़ एड़ एडवसरी इस तो ट्रिक यू इन्टो रिवीलिंग संजिट्व इन फॉर्मेशन मतलब इसमें आपको संजिट्व इन फॉर्मेशन मागी जाती है आपको मोनिटरी पेमेंटर्स मोनिटरी पेमेंटर्स और कॉन्फिदेंशल डेटा आपसे यह ले सकते हैं मतलब आपसे पैसा लूट सकते हैं और कॉन्फिदेंशल जो भी आपका डेटा होगा इंपॉर्टन डेटा होगा वो आपसे यह ले सकते हैं example है click on link is download malware और trust on malicious sources मतलब जब आप किसी link पे click करते हो जो कि fraud होती है download malware ये एक software होता है जो कि computer इसको affect करता है मतलब उनकी function को affect करता है और trust malicious source मतलब आप जब एक malicious fraud source पे trust करते हो Like आजकल online loan होते है तो उनमें बहुत सारे ऐसे loan है जो fraud है तो उसमें क्या होता है आप अपना सब detail देते हो और फिर वो आपको continuously blackmail करते है और continuously आपको पैसा मांगते है तीसरा है ransomware ransomware क्या होता है ये एक type of malicious software which is designed to extract money by blocking access to files or the computer system until ransom is paired मतलब ये एक malicious software होता है fraudulent software होता है जो किसलिए बनाया जाता है in order to extract money by blocking files मतलब आपसे ये पैसे लेते हैं आपकी जो files होती हैं उनको ये block करते हैं आपके computer system को ये block करते हैं तब तक जब तक आप पैसे नहीं बरोगे मतलब आपको पहले कुछ पे करना है और इसकी कोई guarantee नहीं है कि ये आपके files को recover करेगे और आपके computer को restore करेगे अब है और एक चौथा है malware malware क्या होता है type of software designed to cause damage to a computer मतलब ये एक software है जो computer को damage करता है अब है threats associated with internet banking मतलब कौन-कौन से threats है जो कि internet banking में पहला है इसमें भी fishing attack मतलब इसमें कुछ आपकी जो भी personal information है वो आप से ली जाती है sniffing the act of intercepting and monitoring traffic on internet मतलब internet system में कुछ आई ये बुला करते है data breach data breach का मतलब है exposing customers financial information मतलब ये आपकी जो financial information है उसको ये expose करते है सबको दिखाते है need of cyber security in online banking online banking में cyber security की क्या ज़रूरत है cyber security is key for bankers to keep customers money safe and secure मतलब ये एक key है bankers की in order to keep the customers की जो money है उसको safe रखते है cyber security in banking cyber security is the practice of protecting sensitive information and systems in the banking sector from unauthorized access disclosure, disruption, modification, or destruction banking system में क्या होता है cyber security इसमें प्रोटेक्ट करते है ये कुछ sensitive information systems in the banking sector from unauthorized access मतलब फ्राड लोगों से disclosure से, disruption से, modification से और destruction से ये बचाते है users can follow these setups to protect themselves from cyber issues ये कुछ setups है जिनकी मदद से आप cyber issues मतलब cyber attacks से आप बच सकते हों पहला है be mindful while sharing information online जब भी आप information को share करते है online तो उस वक्त आपको careful रहना पड़ेगा do not share your personal information with strangers आपको जो भी personal information है वो आपको strangers के साथ share नहीं करना चाहे like account numbers, password, OTP, PIN, etc. ये है दूसरा है be aware of fraudulent emails and text messages, do not click on unlike unknown links be aware of fraudulent emails and text messages, do not click on unknown links पे आपको click नहीं करना चाहे तीसरा है use strong passwords and update them regularly be aware of the latest cyber attack scheme, मतलब आपको aware रहना पड़ेगा about latest cyber schemes जो आते है आजकल latest नए नए cyber scheme जाते है, avoid using public wifi network to carry out financial transaction lost है only use those websites and apps जिन पे आप trust करते हो, तो ये थे कुछ setables